कैथल के RKSD कॉलेज के हॉल में पंजाब केसरी समू के संस्थापक स्वर्गे लाला जगत नाराइन की पुन्य तिथी पर विशाल रगदान शिविर का आयोजन किया गया जिसमें मुख्य अतिथी के रूप में कैथल पुलिस अधीकशक आस्था मोदी व कैथल शहर की अन्य बड़ी हस्तियां पहुँची इस मौके पर रगदान करने वाले लोगों का उत्सा बढ़ाते हुए मुख्य अतिथी आस्था मोदी ने कहा कि लाला जगत नाराइन जी एक निर्भीक, जुजहारू, समर्पित एवं निश्ठवान देशभग थे उन्होंने राष्टर की अखंडता के लिए अपने प्राणों की आहूती दे कर कलम की मशाल को जलाए रखा उन्होंने कहा कि आज नौजवानों को उनकी जीवन से प्रेण ना लेनी चाहिए उन्हों हमें जब भी अफसर मिले इस प्रकार के पुन्ने कारे में बढ़ चर कर भाग लेना चाहिए जो जो उरिजनल फाइटरस पे ऑरिजनल जो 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 चरीजिजरी से, जो किसी आतकवादी से, किसी सरकार से, किसी से बिना दरे जिनोंने का रहे करा है उनकी पूरी थाजी इस फीज का प्षरी का प्रडीक रही है जो प्रतीक रहे, कि समाज के लिए उन्हें अपने जीवन तक समधित करें। जीवन दान कर सकते हैं। जीवन प्रतीक रहे, कि समाज उन्हें जो हमारे समाज के लिए किया है, देश के लिए किया है, इसको हम भूले नहीं है। इस अफसर पर आए हुए अतीथियों का आभार व्यक्त करते हुए, पंजाब केशरी कैथर के ब्यूरो चीफ, महीपाल सिंग, प्रतिनिधी गौरव मित्तल, विनोध मित्तल, वसुखविंदर सिंग मौजूद रहे। इस रगदान शिविर में लगभग 110 रगदाताओं ने रगदान कर अपनी भागीदारी सुनिश्चित की।